भारत और नेपाल के बीच लंबे समय से अच्छे संबंध हैं, लेकिन हाल के वर्षों में वह कुछ तनावपूर्ण हो गए हैं। आपने देखा होगा हाल ही में भारत द्वारा एक सड़क उद्घाटन से दोनों पक्षों के बीच एक पुराने सीमा विवाद का एक नया दौर छिड़ गया है, जिससे काफी तनाव बढ़ गया है। नेपाल के प्रधानमंत्री ने कल यानी मंगलवार को यह कहा कि नेपाल, भारत और चीन यानी तिब्बत जो है के क्षेत्र में कालापानी, लिम्पियाधुरा और lipulekh क्षेत्र को किसी भी कीमत पर नेपाल के नक्शे में वापस लाया जाएगा। यह उनके प्रधानमंत्री ने कल एक स्टेटमेंट दी। कैसे शुरू हुआ यह सब tension भरा मामला, ये तनावपूर्ण मामला कैसे शुरू हुआ, सुनिए मेरी जुबानी। पिछले साल नवंबर में भारत ने एक नया मैप जारी किया जिसमें कालापानी क्षेत्र को भी शामिल किया गया था नए मैप में, नए नक्शे में। भारत के इस कदम पर नेपाल ने बहुत आपत्ति जताई, क्योंकि कालापानी और lipulekh पर नेपाल अपना दावा करता रहा है काफी समय से। इसी बीच इसी महीने भारत ने कैलाश मानसरोवर जाने के लिए 80 किलोमीटर लंबी सड़क का उद्घाटन किया था, वो ई इनॉग्रेशन करी थी। यह सड़क lipulekh द्वार यानी पास पर जाकर समाप्त होती है, लिपु, lipulekh पास पर जाकर समाप्त होती है। इसे लेकर भी नेपाल ने काफी नाराजगी जाहिर की थी। कालापानी क्षेत्र भारतीय उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ जिले का हिस्सा है, लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि नेपाल इसके ऊपर अपना दावा रखता रहा है। नेपाल का दावा है कि कालापानी के पश्चिम में जो नदी स्थित है, जिसका नाम है काली नदी, वो उसके वहां स्थित होने के कारण यह क्षेत्र का संबंध नेपाल से होना चाहिए, कालापानी जो नदी है उसके बेसिस पे। लेकिन भारत का दावा है कि कालापानी के पश्चिम में स्थित नदी मुख्य काला नदी नहीं है और इसलिए वहां की सीमा ओम पर्वत जो है के, के रिज के रिज के तर्ज पर नदी के पूर्व में स्थित होना चाहिए। मतलब ओम पर्वत और काला नदी, उससे रिलेटेड डिस्प्यूट है। यह नदी नेपाली प्रांत पर एक कोई प्रांत है जिसका नाम मेरे को अभी सूझ नहीं रहा है, और उत्तराखंड की सीमा के बीच में आती है। 4 मार्च 1816 को नेपाल और ब्रिटिश भारत द्वारा हस्ताक्षरित एक संधि हुई थी। काली नदी को भारत के साथ नेपाल की पश्चिमी सीमा के रूप में रेखांकित किया गया था। ब्रिटिश सर्वेयर्स जो थे उस तर, उस समय उनके द्वारा बाद में एक एक नक्शा तैयार किया गया था जिसमें नदी की सीमा का स्रोत विभिन्न स्थानों पर दिखाया गया था। तो उससे काफ़ी भ्रम की स्थिति पैदा हो गई थी, कंफ्यूजन हो गया था जो जो ब्रिटिश सर्वेयर्स ने जो नक्शा बनाया था कई कई साल पहले, जो मैंने बताया। नदी के स्रोत का पता लगाने में इस विसंगति के कारण भारत और नेपाल के बीच सीमा विवाद हो गया। प्रत्येक देश ने अपने स्वयं के दावों का समर्थन करने वाले नक्शे तैयार किए, भारत ने अपना किया, नेपाल ने अपना किया। हालांकि उन्नीस सौ बासठ यानी 1962 से भारत सरकार ने इस तर्क को आगे बढ़ाया कि सीमा को ओम पर्वत की रिज लाइनों पर आधारित होना चाहिए। यह भारत का एक कंटेंशन रहा, एक तथ्य उन्होंने सामने रखा। काली नदी एक ऐसे क्षेत्र से होकर गुजरती है जिस जिसमें नदी के स्रोत के आसपास 400 किलोमीटर का विवादित क्षेत्र शामिल है, ये माना जाता है। हालांकि इस तथ्य पे पूरे पूरा विश्वास नहीं किया जा सकता। ये मानना है कि 400 किलोमीटर का जो है वो एक डिस्प्यूटेड एरिया है वहाँ। उन्नीस सौ सतानवे यानी 1997 में विवाद काफ़ी तीव्रता पकड़ गया, तेज़ हो गया, क्योंकि नेपाली संसद ने नदी के जल विद्युत विकास पर एक संधि पर विचार किया। उसके बाद 2015 में नेपाली संसद ने भारत और चीन के बीच लिपुलेख पास के माध्यम से व्यापार करने पर काफ़ी आपत्ति व्यक्त की थी, क्योंकि नेपाल का ये कहना था कि भारत और चीन के बीच काला पानी के जरिए जो व्यापार की संधि हुई है और समझौता हुआ है वो नेपाल के संप्रभु क्षेत्र अधिकारों का उल्लंघन करता है। ये ये नेपाल का मानना था। नेपाल ने कालापानी क्षेत्र से भारतीय सीमा बलों की वापसी का भी आह्वान किया है। अब आगे देखते हैं कि भारत और नेपाल इस दुविधा को कैसे सुलझाते हैं। आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो टॉक के साथ।